लखीमपुर खीरी जिले में एक बार फिर तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला है, जहां पर एक तेज रफ्तार अज्ञात वाहन ने एक बाइक को पीछे से टक्कर मार दी। टक्कर इतनी जोरदार थी कि बाइक सवार एक युवक की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई। वहीं एक युवक गंभीर रूप से घायल हो गया। वहीं ग्रामीणों द्वारा सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर आनन फानन में ग्रामीणों की सहायता से घायल युवक को पलिया सीएससी भेज दिया, जहां चिकित्सकों ने उसको मृत घोषित कर दिया। दरअसल ताज़ा मामला लखीमपुर खीरी जिले के कोतवाली पलिया क्षेत्र के संपूर्णा नगर मार्ग के ग्राम नगला में बैंक ऑफ बड़ौदा के पास का बताया जा रहा है, जहां पर एक तेज रफ्तार अज्ञात वाहन ने एक बाइक को पीछे से टक्कर मार दी। टक्कर इतनी जोरदार थी कि बाइक सवार बलवीर सिंह का 22 वर्षीय पुत्र संदीप सिंह निवासी ग्राम बोधिया कला थाना निघासन की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई। वहीं सोमनाथ का 22 वर्षीय पुत्र विनोद निवासी सोमनाथ हसनपुर थाना निघासन युवक गंभीर रूप से घायल हो गया, जिसकी जानकारी मिलते ही आनन फानन में मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर घायल युवक को 108 नंबर पर कॉल कर एम्बुलेंस की सहायता से पलिया के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र भेज दिया, जहां पर चिकित्सकों ने उसे मृत घोषित कर दिया। उधर घटना की जानकारी मिलते ही परिजनों में कोहराम मच गया। वहीं दूसरी ओर पुलिस ने दोनों शव को कब्जे में लेकर पंचनामा भरकर पोस्टमार्टम के लिए जिला मुख्यालय भेजने की तैयारी में जुट गई है। लखीमपुर खीरी से फारूक हुसैन की रिपोर्ट।